Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे Banknifty का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो शुरू करते हैं monthly चार्ट से। तो आप देख सकते हो कि हमने नवंबर में अच्छा खासा सेल ऑफ देखा और Banknifty जो है तो लगभग 40,300 के हाई से, और ये Banknifty फ्यूचर का चार्ट मैं एनालाइज कर रहा हूँ, तो 40,300 के हाई से लगभग हम 35,500 तक आए थे। तो लगभग लगभग 5,300 पॉइंट का फॉल था टॉप से। तो अच्छी खासी गिरावट हमने Banknifty में देखी है। और जो टारगेट था 43,000 का वो लगभग टच, वो टच नहीं हुआ, मगर वहाँ जाने की कोशिश की थी Banknifty ने। और Banknifty जो है तो थोड़ा सा अंडर परफॉर्मर लग रहा है एज कंपेयर टू निफ्टी। हमने लगभग 41,820 के लेवल देखे थे, मगर मेरा जो टारगेट था वो 43,300 का था, जो अचीव नहीं हो पाया, मगर हमने ये दो टारगेट अचीव किए। अभी जो है तो monthly चार्ट पे आप देख सकते हो कि दिसंबर की कैंडल ग्रीन है और यहाँ जो है तो एक बाउंस बैक की कोशिश की जा रही है। हो सकता है कि ये बाउंस बैक कंटिन्यू भी हो, मगर यहाँ जो है तो वोलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी और long medium to long term view से अभी मार्केट जो है तो करेक्टिव मोड में जा रहा है। तो यहाँ मेरी सलाह रहेगी, जो भी Banknifty में इन्वेस्टेड है उनके लिए सलाह रहेगी, और जिनके पास बैंकिंग स्टॉक है, एक तो आप एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाए या फिर प्रॉफिट बुक करते जाइए। जिनमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है जिन बैंकिंग स्टॉक में, वहाँ जो है तो प्रॉफिट बुक करने की कोशिश कीजिए। मुझे लगता है कि Banknifty जो है तो एक बार नीचे के लेवल टच करेगा आने वाले 6 से 8 महीने में। और आप यहाँ देख सकते हो कि सुपर ट्रेंड फ्लैट हो चुका है। जब भी सुपर ट्रेंड फ्लैट होता है तो जो भी प्राइस है, जिस भी प्राइस का चार्ट है, वो प्राइस उसको टेस्ट करने के लिए आती है। आप पीछे भी देख सकते हो कि यहाँ से ऊपर गया, फिर से जो है तो सुपर ट्रेंड फ्लैट हुआ, तो यहाँ टच किया, फिर उसने रिवर्सल दिया, तो वैसा हो सकता है। और यहाँ जो है तो जो दूसरा सुपर ट्रेंड है वो भी टूटने की ज़्यादा संभावना है अगर करेक्टिव मोड में गया मार्केट तो, क्योंकि यहाँ से जो रैली आई थी उसके आप देख सकते हैं कि यहाँ कहीं भी करेक्शन नहीं है। ये बॉटम है लगभग 16,500 का और लगभग टॉप है लगभग 42,000 का। तो जो रैली है टॉप टू बॉटम आप देख सकते हो कि 16,000 से 42,000 मतलब जो है तो लगभग लगभग डेढ़ से दो गुना हो चुका है इंडेक्स, और बीच में कहीं भी मेजर करेक्शन नहीं है monthly चार्ट पे। तो करेक्शन आना स्वाभाविक है। और इस करेक्शन में जो है तो आप जो भी investment में पैसा कमाया होगा, जो भी प्रॉफिट चल रहा होगा, उसको एक तो कैप कीजिए या फिर बुक कर लीजिए। मेरे हिसाब से आपको नीचे के मौके और मिलेंगे प्रॉफिट नई नई एंट्री करने के लिए और और प्रॉफिट बनाने के लिए। तो यहाँ मेरा जो करेक्टिव टारगेट रहेगा मीडियम टू लॉन्ग टर्म में बत्तीस हज़ार चार सौ और उसके बाद में जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा वो twenty eight thousand nine hundred का रहेगा Banknifty में। और ये जो है तो एक बार जो सार है इसको टेस्ट करके ही रिवर्सल देगा Banknifty. तो जैसे ही ये टूटेगा, जो टेन थ्री का सुपर ट्रेंड है जैसे ही टूटेगा, हम एक अच्छी खासी गिरावट देखेंगे Banknifty में, पैनिक सेलिंग देखेंगे। आप देख सकते हो कि जब भी सुपर ट्रेंड टूटता है, आप देखिए यहाँ जो है तो 2019 के जो टॉप हुआ था, 20 का जो टॉप हुआ था, वहाँ से जो है तो एक ही कैंडल में उसने जो है तो तोड़ के फिर वहाँ बॉटम बना के रिवर्सल दिया था। तो सेम ऐसा ही होता है जब सुपर ट्रेंड टूटता है तो वायलेंट मूव आती है नीचे के या ऊपर के लेवल की तरफ। तो यहाँ जो है तो मुझे लगता है कि मीडियम टू लॉन्ग टर्म में Banknifty ने टॉप बना दिया है फिलहाल के लिए, और नीचे के लेवल आने की ज़्यादा संभावना है, वो रहेंगी बत्तीस हज़ार चार सौ और उसके बाद में जो है तो twenty eight thousand nine hundred। और हो सकता है कि वो टूटने के बाद जो है तो हम पच्चीस हज़ार से चौबीस हज़ार के लेवल भी Banknifty में देख सकते हैं। तो यहाँ करंट लेवल से भी अच्छी खासी गिरावट है। ये रहा मेरा लॉन्ग टर्म का व्यू। अभी देखते हैं वीकली चार्ट पे। तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हो कि जो इंडेक्स है वो सेकंड जो सुपर ट्रेंड है उसके पास है। तो यहाँ से जो अभी क्रैकडाउन आएगा वो बहुत ही बड़ा रहेगा, क्योंकि अगर सुपर ट्रेंड टूटा तो एक बड़ी सी कैंडल बनेगी यहाँ, और हो सकता है कि ये जो नीचे का सपोर्ट है thirty three thousand one hundred का, वो <clears throat> Banknifty टेस्ट कर सकता है। तो करंट लेवल से वो आता है लगभग थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड पॉइंट। तो लगभग आप परसेंटेज हिसाब से देखोगे तो आठ से नौ परसेंट करंट लेवल से जो है तो Banknifty में गिरावट आ सकती है। मगर ये यहाँ अच्छी बात एक है कि स्टोकेस्टिक जो है तो ओवरसोल्ड पोजीशन में चला गया है। तो यहाँ से अगर रिवर्सल आता है तो शॉर्ट कवरिंग में रैली भी जो है तो ऊपर की तरफ बहुत ही बढ़िया आएगी और शार्प रहेगी। तो यहाँ जो है तो आप जो है तो ये देख सकते हो कि ये टूटता है कि नहीं लेवल। अगर ये लेवल टूट गया, उसने एक बार कोशिश की थी इसी हफ्ते, मगर वहाँ से जो है तो हमने अच्छा खासा बाउंस बैक देखा और ऊपर के लेवल टेस्ट करने के बाद फिर से जो है तब इंडेक्स नीचे आ रहा है, क्योंकि फ्राइडे के दिन हमने 300 पॉइंट का फॉल देखा है। और यहाँ जो है तो सुपर ट्रेंड के नीचे हम गए थे, मगर वहाँ से जो है <coughs> तो एक बाउंस बैक आ चुका है और हो सकता है कि ये बाउंस के बाउंस बैक के बाद फिर से इंडेक्स जो है तो नीचे के लेवल की तरफ जा सकता है। अभी फिलहाल के लिए Banknifty का जो लो है वीकली चार्ट पे वो पैंतीस हज़ार चार सौ का है, तो उस लेवल से हम लगभग नौ आठ सौ नौ सौ पॉइंट ऊपर है, तो वो फिर से जो लो है वो टूट सकता है मेरे हिसाब से। मगर यहाँ जो है तो देखना पड़ेगा स्टोकेस्टिक कैसा मुंह देता आगे चल के। <clears throat> अभी देखते हैं डेली चार्ट पे। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि जो 200 डेज एवरेज था उसको टेस्ट किया Banknifty ने, बाउंस बैक दिया, सुपर ट्रेंड की तरफ जाने की कोशिश की थी और ये जो है तो ये इस महीने का पिवट है तो उसको भी टच नहीं किया है अभी तक, तो इसीलिए ऊपर के साइड आने की ज़्यादा संभावना है Banknifty में। और मुझे लगता है कि नीचे जाने से पहले एक बार Banknifty जो है तो 37,500 और 38,300 के लेवल टेस्ट कर सकता है कम से कम। और ये जो है तो ये ब्लैक डॉट जो देख रहे हैं आप, ये monthly का सीपीआर है, तो उन लेवल को टच करने के बाद ही नीचे गिरेगा मेरे हिसाब से। तो यहाँ जो है तो शॉर्ट टर्म के लिए और नियर टर्म के लिए मेरा Banknifty पे लॉन्ग व्यू रहेगा, मगर medium to long term view जो है तो करेक्टिव रहेगा या फिर बेरिश रहेगा, माइल्ड टू मॉडरेट बेरिश रहेगा। तो मैं investment फिलहाल के लिए टालूँगा, नीचे के लेवल के लिए वेट करूँगा। और trading के लिए जो है तो यहाँ लॉन्ग पोजीशन ली जा सकती है विथ स्टॉप लॉस। मुझे लगता है कि एक बार फिर से यहाँ जो है <clears throat> तो 35,300 की लेवल टच हो सकते हैं अगर, या फिर जो है तो लगभग 35,800 के लेवल टच हो सकते हैं। अगर इसके बीच में आपको Banknifty मिलता है तो स्टॉप लॉस के साथ आपको लॉन्ग जाना चाहिए। स्टॉप लॉस रहेगा आपका 35,400 के नीचे और ऊपर जो है तो 37,500 और उसके बाद में जो है तो लगभग 37,900 के लेवल के लिए आप लॉन्ग जा सकते हैं Banknifty में। और स्टॉप लॉस जो रहेगा आपका वो 35,400 के नीचे रहेगा। यहाँ जो है तो आप monthly कॉल ऑप्शन के साथ भी खेल सकते हो, मगर ये याद रखिए कि वोलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी तो ऑप्शन में प्ले करना इतना आसान नहीं रहेगा। <clears throat> आपको स्टॉप लॉस बड़े रखने होंगे, तो कम लॉट में या फिर छोटे लॉट साइज में आप प्ले कर सकते हो। मगर आपको जो है तो वोलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी तो आपको प्रीमियम भी ज़्यादा ऊपर या नीचे के लेवल पे देखने को मिलेगा। प्रीमियम मतलब आपको जो प्रीमियम गेन होता है <clears throat> वो अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। तो कम लॉट में जो है तो आप काम कर सकते हो। और ये 37,500 का जो कॉल ऑप्शन है दिसंबर का वो लेकर चल सकते हो। वो अगर आपको नीचे मिलता है जब सपोर्ट के पास आता है Banknifty तब आपको खरीदना चाहिए विद स्टॉप लॉस सेम। और या फिर जो जनवरी का कॉल ऑप्शन है 38,300 का वो भी ले लेकर चल सकते हैं, मगर वहाँ स्टॉप लॉस आपका लगभग 50 टू 60 परसेंट का रहेगा और आपके गेन्स जो रहेंगे टारगेट रहेंगे 100% प्लस के टारगेट रहेंगे। तो यहाँ जो है तो ऑप्शन को आप इस तरह से खेल सकते हो monthly ऑप्शन को। वीकली ऑप्शन के लिए आप जो है तो जो मेरे डेली के वीडियोस हैं उनको ट्रैक कर सकते हो और उस हिसाब से आप डेली के ऑप्शन या फिर Intraday ऑप्शन में पोजीशन ले सकते हो। फिलहाल के लिए मेरा short term view Banknifty पे बुलिश रहेगा। आपको बाय करना है नीचे के लेवल पे, <clears throat> नीचे की लेवल रहेगी 35,800 टू 35,400 और उसके नीचे स्टॉप लॉस रहेगा हमारा 100-200 पॉइंट। 35,400 के नीचे स्टॉप लॉस रखेंगे और टारगेट रहेगा मेरा लगभग 37,500 और मैक्सिमम जो है तो लगभग 38,900 तक जा सकते हैं। इसकी संभावना कम है, ये ऊपर का जो लेवल है सीपीआर का तो 37,900 आता है, तो वहाँ तक के लेवल का आप एक्सपेक्ट कर सकते हो Banknifty में। अगर बाउंस बैक नहीं आया तो यहाँ जब ब्रेकडाउन आएगा 200 डेज के नीचे तो वो वायलेंट रहेगा और हम जो है तो शार्प डाउन साइड देख सकते हैं Banknifty में। और जब भी डाउन साइड आती है तो वो हर बार शार्प रहती है, ये ध्यान में रखिए। तो अगर ये ब्रेकडाउन होता है अच्छा खासा तो आप जो है तो in the money put option भी लेकर चल सकते हो। उसमें भी थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा रहेगा क्योंकि वोलेटिलिटी ज़्यादा रहती है। अभी विक्स भी बढ़ा हुआ है तो वोलेटिलिटी ज़्यादा रहेगी, तो आपको उस तरह से आपका रिस्क मैनेजमेंट करना पड़ेगा। अगर नीचे टूटता है तो हम जो है तो Banknifty में 34,200 और उसके बाद में जो है तो 32,500 के लेवल भी Banknifty में देख सकते हैं। तो आई होप सो कि एनालिसिस आपके लिए हेल्पफुल रहे और आप जो है तो अच्छा खासा मुनाफा कमाएँ इस इंफॉर्मेशन की वजह से। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.